नमस्कार, मैं हूं प्रमोद मल्लिक और आप देख रहे हैं Satya Hindi डॉट कॉम। आज हम बात करेंगे pakistan की। pakistan में अल्पसंख्यकों खासकर हिंदुओं के साथ होने वाले भेदभाव की। pakistan में हिंदुओं, ईसाइयों और पारसियों के साथ भेदभाव की घटनाएं होती ही रहती हैं और वो अंतर्राष्ट्रीय मीडिया में सुर्खियां बनती रहती हैं। भारत में भी उस पर काफ़ी चर्चा होती रहती है। अब उसमें ताज़ा मामला ये है कि pakistan के बहुत ही बड़े खिलाड़ी और medium pace bowler Shoaib Akhtar ने सरकारी मीडिया पी टी वी यानी pakistan टेलीविज़न पर एक विस्फोटक बात कह दी। उन्होंने गेम ऑन है कार्यक्रम के तहत बात करते हुए कल ये कह दिया कि danish kaneria के साथ भेदभाव हुआ, अन्याय हुआ और उन्हें क्रिकेट में वो स्थान नहीं मिला जिसके वो हकदार थे, सिर्फ इसलिए कि वो हिंदू थे। शोएब अख़्तर ने क्या कहा ये आप खुद देखिए।
लेकिन जो मैंने अपने करियर में जो मैंने मेरा जो झगड़ा दो तीन बंदों से जब हुआ, जब उन्होंने इस बेस पे बात की, लसानियत पे बात की, कराची और पंजाब और पेशावर के बात की, तो मुझे बहुत गर्मी आती थी। यार कोई हिंदू है ना वो खेलेगा, और उसी हिंदू ने टेस्ट सीरीज जिताई।
pakistan है,
मैंने कहा अब बोल।
कनेरिया ने जिता दिया।
और यार मैंने बात खुल जाएगी वैसे ही कि सर ये यहाँ से खाना क्यों ले रहा है। मैं क्या मैं तुम्हारा उठा के ना तुम्हें उठा के बाहर फेंक दूंगा तुम्हें।
I I agree with you, ठीक है,
मैं मैं कप्तान होगा तो अपने घर पे मैं उठा के बाहर फेंक दूंगा। तेरे मुल्क को अगर छः छः आउट कर दे रहा है, नाम मेरा चल गया इंग्लैंड सीरीज में, जिताई तो समी और उसने दानिश ने जिताई थी सीरीज।
ठीक
मैं तब भी बात मैंने यही की थी, तब भी मैं कहा दानिश ना होता और समी पहले टेस्ट मैच में आउट ना करता। मैंने तो चार ही किए थे ना आखिरी इनिंग्स में, चार ही किए थे। वो तो खैर कैसा हो रहा है मेरा तो बन गया, सिस्टम बन गया। लेकिन बॉलिंग समी ने अच्छी की थी,
ठीक हो गया। और
बड़े बैट्समैन को वो लेके गया था, मैं तो नीचे से आउट किया था ना।
आप जो बात कर रहे हो
अब लाहौर में जब पहुंचे, अब वो स्लोअर वन की वजह से अजीब सी ऑड सी बॉलिंग थी, स्लोअर वन की वजह से वो सारे डा डा करके आउट होना शुरू हो गए। लेकिन पहले इनिंग्स में तो किया तो दानिश ने था, अब उसको क्रेडिट नहीं को दे रहा था, अब उसको उस तरह से ट्रीट किया तो मुझे उससे बड़ी गर्मी आती।
ठीक कह रहे हैं आप, लेकिन राशिद भाई।
आपने देखा कि शोएब अख़्तर ये कह रहे हैं कि कुछ लोग नहीं चाहते थे कि danish kaneria को क्रिकेट टीम में जगह मिले, सिर्फ इसलिए कि वो हिंदू थे। इसी तरह वो ये भी कहते हैं कि उनके साथ भेदभाव हुआ और कुछ लोग तो इतना ज़्यादा भेदभाव करते थे कि दानिश के साथ खाना तक खाना पसंद नहीं करते थे। इसके साथ ही इसी में शोएब अख़्तर danish kaneria के क्रिकेट के बारे में भी थोड़ी सी जानकारी देते हैं और बताते हैं कि इंग्लैंड टीम में उन्होंने किस तरह अच्छा खेला।
danish kaneria के बारे में बात की जाए तो वो pakistan के क्रिकेट में सिर्फ दूसरे हिंदू हैं जिन्हें खेलने का मौका मिला। उसके पहले एक खिलाड़ी थे अनिल दलपत, जो विकेटकीपर थे और imran khan की टीम में हुआ करते थे। अनिल दलपत danish kaneria के रिश्तेदार थे। इसके अलावा सिर्फ पांच ईसाई और एक पारसी रहे हैं जिन्हें pakistan क्रिकेट की ओर से खेलने का मौका मिला है। ये बार बार ईसाई और पारसी और हिंदुओं की बात इसलिए उठ रही है कि pakistan में इस तरह की भेदभाव की बातें होती रहती है, इस तरह की भेदभाव की वारदात होती रहती है। जहां तक दानिश की बात है तो pakistan के एक बहुत बड़े पत्रकार उस्मान समीउद्दीन ने एक लेख लिखा था जिसकी काफ़ी चर्चा हुई थी। उस लेख में उन्होंने लिखा था कि किस तरह लोग danish kaneria का मजाक उड़ाया करते थे और व्यंग से कहा करते थे कि यार तुम्हारा नाम दानिश नहीं दिनेश है। इसी तरह कुछ पत्रकार भी उन पर तंज करते थे और एक बार तो कुछ लोगों ने उसे ये कह दिया था, अभी तुम जाओ हिंदुस्तान की ओर से खेलो। यह हाल उस danish kaneria का है जो बड़े खिलाड़ी थे, बड़े बॉलर थे और pakistan में सबसे ज़्यादा विकेट लेने में वे चौथे नंबर पर थे। उनसे ज़्यादा विकेट लेने का श्रेय सिर्फ वसीम अकरम, मोहम्मद यूनिस और imran khan को है। वो लेग स्पिनर थे और उनके लेग स्पिन की तारीफ होती थी। ऑस्ट्रेलियन खिलाड़ी और बहुत बड़े कमेंटेटर रिची बेनो ने एक बार danish kaneria की काफ़ी तारीफ की थी और उन्होंने कहा था कि उसकी गुगली सबसे अच्छे गुगली में से एक है। danish kaneria भारत भी आए थे, भारत में उन्होंने मैच खेला था और उस मैच में भी उनकी महत्वपूर्ण भूमिका थी। danish kaneria के, के क्रिकेट की शुरुआत दो हज़ार दो हज़ार एक के इंग्लैंड के श्रृंखला में हुई, जिसमें उन्होंने बहुत ही धमाकेदार शुरुआत की थी। उन्होंने अपने जीवन के सिर्फ दूसरी गेंद पर इंग्लैंड के खिलाड़ी टेस्कोटेक का विकेट लिया था और उन्होंने पूरे pakistan में धूम मचा दी थी। हालांकि बाद में danish kaneria का वो श्रृंखला बहुत अच्छा नहीं गया था, उन्हें बहुत सारे रन देने पड़े थे। कनेरिया का क्रिकेट करियर लगभग खत्म हो गया दो हज़ार दस में, जबकि इंग्लैंड में एक डोमेस्टिक श्रृंखला में उनके ऊपर मैच फिक्सिंग में, स्पॉट फिक्सिंग में शामिल होने का आरोप लगा। उन पर आरोप लगा कि उन्होंने अपने साथी खिलाड़ी को छह हज़ार पाउंड घूस देने की पेशकश की थी कि वो उस पैसे को ले ले और ख़राब बॉलिंग करे। बाद में ये मामला साबित हो गया, दानिश को दोषी पाया गया और उन्हें जीवन भर के लिए क्रिकेट में बैन कर दिया गया। danish kaneria के जब ये नई बात आई है और ये नया रहस्योद्घाटन हुआ है तो pakistan में काफ़ी आलोचना हो रही है। danish kaneria ने आज ट्वीट किया और shoaib akhtar को शुक्रिया कहा। उन्होंने कहा, और मैं उन्हें कोट करता हूं, मैं शुक्रिया अदा करना चाहता हूं shoaib akhtar का जिन्होंने ये बात कही। मुझे उस समय ये बात कहने की हिम्मत नहीं थी। मैं शुक्रिया अदा करता हूं pakistan के फ़ैन का जिन्होंने हिंदू होने के बावजूद मेरा समर्थन किया।
उसके बाद danish kaneria ने लोगों से अपील की है, उन्होंने imran khan, प्रधानमंत्री imran khan से अपील की है कि वे उन्हें इस झंझट से बाहर निकालें, उनकी मदद करें। imran khan खुद क्रिकेट खिलाड़ी रहे हैं और pakistan के क्रिकेट में उनका बड़ा नाम रहा है। ये बातें जब मैं कह रहा हूं तो भारत में दूसरी तरह की प्रतिक्रिया हो रही है। भारत में लोग बार बार pakistan का नाम ले रहे हैं और ये कहने कि देखो pakistan में हिंदुओं के साथ क्या होता है, pakistan में अल्पसंख्यकों के साथ क्या होता है। हम तो पहले ही कहते आ रहे थे कि pakistan में इस तरह की भेदभाव होती है और अब खुद pakistan का खिलाड़ी shoaib akhtar इस तरह की बातें कह रहा है। लेकिन बात यहाँ shoaib akhtar की नहीं है, बात यहाँ danish kaneria की नहीं है, बात यह है कि अल्पसंख्यकों के साथ क्या व्यवहार होता है। pakistan में अल्पसंख्यक के साथ जो व्यवहार हुआ है, भारत में ऐसा नहीं होता है, ये हम नहीं कह सकते हैं। हमारे यहाँ भी अल्पसंख्यकों पर हमले हुए हैं, चोट हुए हैं, उनका मजाक उड़ाया गया है। हालांकि ये बात बिल्कुल सही है कि किसी मुसलमान क्रिकेट खिलाड़ी के बारे में ऐसा हो, ये जानकारी अब तक सामने नहीं आई है। अब इसके बाद जो मामला उठने वाला है वो ये कि हम इस पर कैसे रिएक्ट करते हैं। क्या हम इससे शिक्षा लेकर के अपने यहाँ के अल्पसंख्यकों को सुरक्षा देंगे या सिर्फ pakistan का मखौल उड़ाता रहेंगे? आप देख रहे हैं Satya Hindi डॉट कॉम। आप हमारे फेसबुक पेज को लाइक करें, फॉलो करें, हमारे ट्विटर अकाउंट को फॉलो करें और सब्सक्राइब करें हमारे यूट्यूब चैनल को। देखते रहें Satya Hindi dot com.
Satya Hindi के और वीडियोस को देखने के लिए हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें और सीधे नोटिफिकेशन पाने के लिए बेल आइकन दबाएं।